चलिए अज़ बनाते हैं सिंपल वे में कठल और आलू की सबजी है कठल को दोकर अच्छे से सिटी लगा दे दो सिटी तेल करम करके और इसे फ्राइ कर ले फ्राइ करने के बाद इसे निकाल ले अब जो आलू वल के हैं उसे भी थोड़ा फ्राइ कर ले फ्राइ करने से इसका टेश थोड़ा अच्छा हो जाता है कि अच्छे से भूज करके उसे निकाल ले फिर उसी तेल में प्याच को भूज ले इसमें फ्राइब नमक डाल दे था कि वह जल्दी से गल जाए जब प्याज गल जाए तो उसमें अत्रक लहसन का पेश्ट तो चमच अत्रक लहसन का पेश्ट डालकर उसे अच्छे से भूज ले उसमें सुख्य मसाले ढाले धन्या लाल मेर्च अपने अपने टेश्ट के अनुसाथ कि थोड़े से लाव पसूरी लाल मेर्चे से थोड़ा कलर आ जाएगा और मसालों को अच्छी तरह से भूल ले इसमें ज्यादा ताम ज्ञाम और कुछ करने की ज़वर रख नहीं है यह स्वादनुसार नमक डाल ले और यह जो हमने प्राई किये थे आलू और कथल उसे डालकर मिला ले चार-पांच मिनट भूंचे इसके बाद करम मसाला डाल ले इस पांच मिनट बूनने के बाद देखे सबजी तयार हो गई हमारी इसे रुपी के साथ पड़ाठे के साथ तो चाल के साथ है बस सिंपल और साधा रंजी जल्दे बनने वाली है